नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। आज हम बात करेंगे Bajaj Finance के बारे में। पिछले कुछ दिनों से यहाँ पे एक पैटर्न उभर के आया हुआ है और Bajaj Finance अपने रेजिस्टेंस लेवल को तोड़ के ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो चलिए जानते हैं इस पैटर्न के बारे में, रेजिस्टेंस लेवल क्या है, कौन से लेवल पे Bajaj Finance अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, क्या ये जा पाएगा, अगर नहीं जा पाएगा, अगर नीचे गिरेगा तो इसका सपोर्ट लेवल क्या है, कौन से दिशा में ट्रेडिंग के सिग्नल बन सकते हैं और हमें आने वाले दिनों में Bajaj Finance में क्या करना है। तो चलिए चलते हैं, इसी के साथ वीडियो में आगे बढ़ते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं फिर से आपको याद दिला दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। तो चलिए चलते हैं, जानते हैं Bajaj Finance के बारे में क्या चल रहा है Bajaj Finance में। तो देखिए, मैंने यहाँ पे Bajaj Finance का चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। अगर इस चार्ट को मैं मैक्सिमाइज करूँ तो आप यहाँ पे आज के लिए एक पैटर्न देख सकते हो। आज के लिए आप यहाँ पे एक पैटर्न देख सकते हो। देखिए, आज का जो ओपनिंग प्राइस था वो कल के क्लोजिंग प्राइस के ऊपर ही था, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने लाइन ड्रॉ करके रखा हुआ है। आज का जो ओपनिंग प्राइस था अगर देखोगे कल के क्लोजिंग प्राइस के ऊपर था। तो यहाँ पे देखिए, और इसका जो अगर मैं चार्ट को छोटा करूँ तो आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हो इसका जो रेजिस्टेंस बना हुआ है पिछले पांच दिन से वो बना हुआ है। यहाँ पे अगर मैं लाइन ड्रॉ कर लूं तो आपको क्लियरली दिखेगा थर्टी थ्री हंड्रेड फिफ्टी के आसपास इसका रेजिस्टेंस लेवल बना हुआ है। थर्टी थ्री हंड्रेड फिफ्टी के आसपास इसका रेजिस्टेंस लेवल बना हुआ है। और जो बॉटम है, बॉटम इसका देखिए पिछले कुछ दिनों के इसका जो बॉटम है ये बॉटम बना हुआ है थर्टी वन हंड्रेड फिफ्टी के आसपास, और इसी के बीच देखिए स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो अगर मैं चार्ट को और थोड़ा जूम इन करूं तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, यहाँ देखिए इसका सपोर्ट बना हुआ है, सपोर्ट गया, रेजिस्टेंस को हिट किया, रेजिस्टेंस को क्रॉस नहीं कर पाया, उसके बाद फिर देखिए नीचे आ गया, फिर सपोर्ट को हिट किया, सपोर्ट में अच्छा खासा सपोर्ट मिला, सपोर्ट से नीचे नहीं गया, फिर देखिए अभी फिर से देखिए अपवर्ड ट्रेंड जर्नी बाकी है, ठीक है। तो ये देखिए हम बात कर गए पिछले कुछ दिनों के बारे में। तो चलिए देखिए मैं ड्राइंग को क्लियर करता हूं और देखिए फिर से और एक बार समझने की कोशिश करते हैं। आज देखिए क्या हुआ, आज जो स्टॉक खुला वो कल के प्राइस के ऊपर खुला और देखिए ये पॉजिटिव दिशा में गया, पूरा का पूरा अप ट्रेंड में बना। तो अगर मैं चार्ट को छोटा करूं आप देखोगे अगर ये पैटर्न जब भी बना, यहाँ पे देखिए अठारह जून को आप देख सकते हो, जब उन्नीस जून को मार्केट खुला, उन्नीस जून का Bajaj Finance का प्राइस पिछले वाले दिन से ऊपर ही खुला, और उसके बाद देखिए बीस जून को भी वही हुआ, 23 जून को यहाँ पे भी वही हुआ। जब भी देखिए Bajaj Finance में तो एक पैटर्न देखिए पिछले कुछ दिनों पे अगर आप एनालाइज करोगे, यहाँ पे भी देखिए वही हुआ। अगर इसका ओपनिंग प्राइस पिछले वाले दिन के क्लोजिंग प्राइस के ऊपर खुल रहा है तो स्टॉक पूरा का पूरा ऊपर जा रहा है और कंटिन्यूअसली कुछ दिन के लिए जा रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये ट्रेंड देखिए यहाँ से शुरू होके यहाँ तक गया, तो आप आप देख सकते हो ये 2400 से 3000 तक ये ट्रेंड चला। फिर अभी देखिए यहाँ पे जब हुआ ये ट्रेड 3000 से लेके गया 3400 तक, ठीक है। तो ये ट्रेंड आपका कंटिन्यू हो सकता है। और अगर आप स्टॉक में और थोड़ा पीछे जाओगे देखिए जब 1900 के रेंज पर वही ट्रेंड फिर से देखने को मिला था। 1900 पे देखिए opening price is more than yesterday's price, तो वो ट्रेंड यहाँ पे भी देखने को मिला। और तब देखिए ये स्टॉक चला गया आपका 1900 से लेके 2400 तक। तो देखिए जब भी स्टॉक में उछाल आ रहा है यही पैटर्न देखने को मिल रहा है, opening price is more than your previous day के क्लोजिंग प्राइस, मतलब आज का जो ओपनिंग प्राइस है वो पिछले क्लोज दिन के क्लोजिंग प्राइस के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। और ये देखिए बुलिशनेस दिखा रहा है। और अगर आप देखोगे 3 जून से लेके 15 जून तक देखिए स्टॉक एक लेवल पे ट्रेंड करता रहा और ये आपका 2400 का लेवल था। उसके बाद देखिए स्टॉक में ब्रेकआउट आया, फिर देखिए स्टॉक उसी लेवल पे कुछ दिन ट्रेड करता रहा, 3000 के लेवल पे ट्रेड किया 2300 से लेके सिक्स्थ ऑफ जुलाई तक। देखिए उसके बाद देखिए फिर से ब्रेकआउट आया और स्टॉक ट्रेड अभी कर रहा है 3400 पे लेवल पे ट्रेड कर रहा है पिछले कुछ दिनों से, 7 जुलाई से आज हो गए 17 जुलाई। तो यहाँ पे अगर मैं चार्ट को एनलार्ज करूँ तो ये पैटर्न आप क्लियरली देख सकते हो। तो चलिए मैं पैटर्न भी आपको ड्रॉ भी करके दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैं अगर पैटर्न ड्रॉ कर लूँ, यहाँ से यहाँ गया, बने रहिए मेरे साथ में इसको। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे पैटर्न ड्रॉ करूँ तो देखिए पैटर्न किस तरफ से जा रहा है। ये ब्लू वाली लाइन अगर आप मार्क करोगे तो देखिए ये क्लियर ऊपर की ओर इशारा करिए। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही Bajaj Finance ये वाले लेवल को क्रॉस करेगी उसके बाद हमें स्टॉक में पैसा इन्वेस्ट करना है और स्टॉक और भी ऊपर जा सकता है। और इसको टच करने के लिए देखिए यहाँ पे थोड़ा सा गैप है, अगर मंडे को या आने वाले दिनों में ये स्टॉक और भी ऊपर की ओर जा रहा है तो जैसे हमें बार बार बताया गया यहाँ पे देखिए स्टॉक गया ऊपर की ओर, यहाँ पे भी देखिए स्टॉक गया ऊपर की ओर। अगर इसी ट्रेंड को स्टॉक फॉलो करता है, यहाँ पे भी देखिए स्टॉक गया ऊपर की ओर, इसी ट्रेंड को फॉलो करता है तो यहाँ यहाँ पे भी देखिए आने वाले दिनों में मार्केट खुलेगा, आज का जो क्लोजिंग प्राइस है ऊपर उसके ऊपर ही खुलेगा। और Bajaj Finance अगर ये लेवल को क्रॉस करती है, यहाँ पे जो अच्छा खासा रेजिस्टेंस बना हुआ है, जहाँ पे Bajaj Finance पिछले कुछ दिनों से जुलाई 7 से लेके आज तक जुलाई सत्रह तक ट्रेड कर रहा है, उस लेवल को क्रॉस करता है तो ये देखिए रेजिस्टेंस लेवल टूट जाएगा और स्टॉक ऊपर जाएगा, तो तभी जाके हमको स्टॉक में पैसा लगाना है। तो चलिए मैं ड्राइंग क्लियर करता हूँ और वीडियो में आगे बढ़ते हैं। जैसे मैंने बोला अगर इस लेवल पे हमें स्टॉक पे पैसा लगाना है तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये वाला लेवल जो है thirty five hundred, thirty three hundred fifty के आर पार जब जा रहा है स्टॉक तो यहाँ पे देखिए इसका अच्छा खासा, जैसे मैंने बार बार बोल रहा हूँ, यहाँ पे देखिए इसको अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिला है थर्टी थ्री हंड्रेड फिफ्टी के आसपास। जैसे ही थर्टी थ्री हंड्रेड फिफ्टी को स्टॉक क्रॉस करता है तो हम स्टॉक पे पैसा लगा सकते हैं, और अगर इसको सस्टेन करता है तो, क्योंकि ये ट्रेंड देखिए और भी ऊपर जाएगा। तो चलिए चलते हैं, इसी के हिसाब से हम लिख लेते हैं कौन से लेवल पे हमको बाय इनिशिएट करना है, कौन से लेवल पे हमको, और हमारा टारगेट क्या रहेगा। टारगेट देखिए बाय का, बाय आपको इनिशिएट करना है थर्टी थ्री फिफ्टी के आर पार जाता है स्टॉक तो आपको स्टॉक में बाय पोजीशन इनिशिएट करना है, और इसको थर्टी थ्री फिफ्टी के आर पार इसको सस्टेन भी करना है, ठीक है, सस्टेन करना है थर्टी थ्री फिफ्टी के आसपास, तो आपको स्टॉक में पैसा लगाना है क्योंकि स्टॉक और भी ऊपर जा सकता है। और उसके बाद चलिए देखते हैं हमारा टारगेट क्या रहेगा। अगर आप यहाँ पे क्लियरली देखोगे टारगेट पोटेंशियल, अगर यहाँ पे जो मैं लाइन ड्रॉ किया, अगर वो लाइन ट्रेंड लाइन उसी हिसाब से बनता है, देखिए ट्रेंड लाइन को फिर से ध्यान दीजिए, अगर इस हिसाब से लाइन जा रहा है, इसको यहाँ पे क्रॉस किया, क्रॉस करके ऊपर जा सकता है थर्टी फाइव हंड्रेड तक जा सकता है, ठीक है। तो उस हिसाब से हमें स्टॉक पे target price हमारा रहेगा थर्टी फाइव हंड्रेड। तो चलिए चलते हैं target price भी लिख लेते हैं। target price हमारा रहेगा थर्टी फाइव हंड्रेड और ये हमारा target price रहेगा। हम profit potential चलिए देखते थे। profit potential देखिए मैं बार बार बोलता हूँ, हमें फाइव परसेंट पोटेंशियल चाहिए, फाइव परसेंट profit potential चाहिए, जिसे हमें अपसाइड पोटेंशियल भी कहते हैं, और ये आपका रहेगा फाइव परसेंट, ठीक है। इसी के साथ देखिए ये आपका बाय का प्राइस हो गया थर्टी थ्री फिफ्टी, अगर इसके ऊपर सस्टेन करते हैं टारगेट रहेगा थर्टी फाइव हंड्रेड, profit potential रहेगा अप टू फाइव परसेंट। तो ये हम बात करके कहाँ पे खरीदना है, कहाँ पे बेचना है, तो चलिए जानते हैं और देखते हैं स्टॉप लॉस आपको कहाँ पे लगाना है। तो चलिए मैं ड्राइंग को क्लियर करता हूँ और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्टॉप लॉस आपको कहाँ पे लगाना है। तो स्टॉप लॉस देखिए, स्टॉप लॉस के लिए देखिए मैं इसको जूम करो, पिछला वाला ये वाला जो लाइन था थर्टी वन, तो देखिए मैंने यहाँ पे चार्ट को बड़ा करके रखा हुआ है। अगर आप देखोगे तो चलिए मैं आपको लाइन ड्रॉ करके दिखा देता हूँ।
यहाँ पे देखिए अगर 2960 के आसपास मैं लाइन ड्रॉ करूं, ये वाली लाइन देखिए 2960 के आसपास अगर मैं लाइन ड्रॉ करूं, यहाँ पे देखिए स्टॉक को अच्छा खासा रेजिस्टेंस मिला हुआ था पिछले कुछ दिनों से और स्टॉक इसी लेवल पे ट्रेड कर रहा था। तो आप 2960 के आसपास अपना स्टॉप लॉस लगा सकते हो, क्योंकि इसके नीचे देखिए स्टॉक को अच्छा खासा सपोर्ट मिला, स्टॉक बार बार इसको टच किया लेकिन इमीडिएटली बाउंस बैक करके ऊपर भी आ गया। तो आपको स्टॉप लॉस लगाना है इसके आसपास, स्टॉप लॉस लगाना है 2960 के आसपास, और इसके नीचे अगर स्टॉक और भी नीचे जा रहा है तो आप 2850 पे यहाँ पे भी स्टॉप लॉस लगा सकते हो अगर और भी नीचे जा रहा है, क्योंकि इसके नीचे जाएगा तो स्टॉक इसमें क्लियर बुलिश बियरिशनेस देखने को मिल सकता है। क्योंकि आप यहाँ पे देख सकते हो स्टॉक पिछले एक महीने से इस इसके ऊपर ट्रेंड कर रहा है और इसके नीचे जा रहा है, तो यहाँ पे देखिए बहुत बड़ी गैप अप के साथ ये स्टॉक अच्छा खासा छलांग लगा के यहाँ तक आया हुआ था, लेकिन इसके नीचे जा रहा है तो twenty nine twenty eight hundred fifty के नीचे और भी नीचे जा सकता है और स्टॉक में और भी बेरिशनेस देखने को मिल सकता है। तो उस हिसाब से चलिए मैं फिर से आपको लिख के दिखा देता हूँ। बाय का पोजीशन आपको इनिशिएट करना है, बाय का पोजीशन इनिशिएट कीजिए 3350 के आसपास अगर ये सस्टेन करता है तो, और इसके ऊपर स्टॉक और भी ऊपर जाता है, टारगेट आपका रहेगा, टारगेट आपका रहेगा 3500 तक, और आपका प्रॉफिट पोटेंशियल है, प्रॉफिट पोटेंशियल है 5%, और आपका स्टॉप लॉस लगाना है जो वो 2960 के आसपास आप इसमें स्टॉप लॉस लगा सकते हो, क्योंकि वो आपका स्टॉप लॉस का प्राइस रहेगा। लेकिन आप अभी और थोड़ा सेफ खेलना चाहते हो तो यहाँ पे भी और एक स्टॉप लॉस का लाइन में ड्रॉ करके दिखा देता हूँ आपको। ये वाली लाइन लेवल जो है 3200 के आसपास भी आप इसमें स्टॉप लॉस लगा सकते हो। अगर आप short term, ultra short term खेलना चाहते हो तो ये वाली लाइन पे भी आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो चलिए देखते हैं इसका ईएमएस देख लेते हैं। ईएमएस में भी आपको स्टॉप लॉस का आइडिया आ जाएगा। 5 डे का देखिए एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है इसका, चलिए मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ। 5 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है 3238, 5 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है 3238, 10 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है 3189 और 20 डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आ रहा है 3046। तो अगर आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, और एक बात ध्यान में आपको बता दो, 200 डे का अगर आप देखोगे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है 3115, तो अभी ये स्टॉक 200 डेज के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को क्रॉस करके ऊपर आया हुआ है। अगर आप मूविंग एवरेज को यहाँ पे लाऊं Bajaj Finance के लिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो स्टॉप लॉस लगाओ अगर आप सेफ खेलना चाहते हो, जैसे मैंने बार बार यहाँ पे बोला 3120 के आसपास वो आपका रहेगा टेन डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और ट्वेंटी डे का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के अंदर ही फिफ्टीन डे के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के आसपास आपका रहेगा, तो स्टॉप लॉस वहां पे भी लगा सकते हो ट्वेंटी। देखिए ये वाली लाइन जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए आप क्लियरली यहाँ पे देख सकते हो थर्टी वन हंड्रेड के आसपास यहाँ पे आपको। तो देखिए मैंने इसे मॉडिफाई किया, स्टॉप लॉस लगे थर्टी वन फोर्टी पे आप अगर सेल सेफ खेलना चाहते हो लेकिन और थोड़ा रिस्क लेना चाहते हो तो ट्वेंटी नाइन सिक्सटी के आसपास आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो और उस हिसाब से Bajaj Finance से पैसा कमा सकते हो। तो चलिए ये हम बात करके Bajaj Finance के बारे में। ऐसे ही स्टॉक जानने के लिए, ऐसे ही ट्रेंड एनालिसिस जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। हमारे चैनल को फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन वीडियो समाप्त करने से पहले मैं फिर से आपको याद दिला दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।